Hello everyone, welcome to Study with Gyan Prakash. तो friends, R O A R O समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी और यूपी पीसीएस की परीक्षाएं आगामी कुछ दिनों में, कुछ महीनों में आयोजित की जानी हैं। तो इसी क्रम में ये सीरीज़ यहाँ पर स्टार्ट की जा रही है और इस सीरीज़ के अंतर्गत हम लोग आर ओ ए आर ओ के लिए एक पूरी प्लेलिस्ट बना चुके हैं जिसमें हम लास्ट टेन ईयर के जो क्वेश्चंस हैं उनको हम डिस्कस कर रहे हैं। तो ध्यान दीजिएगा कि आर ओ ए आर ओ की जो प्लेलिस्ट है वो अलग है। इसके अलावा एक और सीरीज है जिसमें हम UP PCS 2023 के क्रम में लास्ट टेन ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। अब यहाँ पर इस सीरीज़ की विशेषता ये है कि जो भी प्रश्न आपको मिलेंगे लास्ट टेन ईयर के वो बिल्कुल आज की डेट तक अपडेटेड रहेंगे, यानी कि जो डेटा रहेगा वो बिल्कुल अपडेटेड रहेगा। अगर आप दस साल पुराना प्रश्न भी पढ़ेंगे तो उसको आज के परिप्रेक्ष्य में अपडेट कर दिया जाएगा। यहाँ तक कि करंट अफेयर से जो प्रश्न पूछे जाते हैं, जो पारंपरिक होते हैं, कई बार एक ही टॉपिक से कई बार प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उनमें भी जो डेटा आपको मिलेगा वो लेटेस्ट मिलेगा। तो आर ओ आर ओ के लिए एक अलग प्लेलिस्ट है और यूपी पीसीएस के लिए एक अलग प्लेलिस्ट है। देखो फ्रेंड्स, इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि हो सकता है कि आने वाले दिनों में आपको एग्ज़ाम में या यूँ कहिए कि Exam date में थोड़ा सा एक्सटेंशन मिल सकता है, लेकिन इस एक्सटेंशन का कोई बहुत विशेष मतलब निकलता नहीं है, क्योंकि जैसे ही आप शिथिल होते हैं, दौड़ में शामिल पता नहीं कितने प्रतिद्वंदी हैं और उसमें से न जाने कितने आपसे आगे निकल जाते हैं। तो आपको यहाँ पर बिल्कुल भी शिथिल नहीं होना है जब तक कि आप अपनी मंजिल तक पहुँच ना जाएं। आप भले ही खरगोश की चाल से चलते हों, लेकिन कभी-कभी होता है ना कि कछुआ जो है वो खरगोश को पीछे छोड़ देता है। तो जो आपकी तैयारी का क्रम है वो प्रतिदिन के लिए बना रहना चाहिए। डिसिप्लिन आप रोज़ का रोज़ मेंटेन करें, ये आपकी सफलता के लिए सबसे आवश्यक और पहली शर्त है। तो देखो, ये जो आज का क्वेश्चन पेपर है, मैं आपको बता चुका हूँ कि ये जो परीक्षा हुई थी, मैं आपको बता दूं कि 14 मई 2023 को परीक्षा हुई थी। 14 मई 2023 को ये पेपर आया था एग्ज़ाम में और ये UP PCS 2023 का जीएस का पहला पेपर है। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं और सभी प्रश्न बिल्कुल अपडेटेड हैं, तो थोड़ा सा समय दीजिएगा, धैर्य रखिएगा, क्योंकि धैर्य ही सफलता की पहली कुंजी है। तो पेशेंस बनाए रखिएगा, देखते हैं कि अंत तक कौन रहता है साथ में, क्योंकि अंत में मैं आप लोगों को एक सरप्राइज अनाउंसमेंट भी करूंगा, तो बिल्कुल रेडी रहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा प्रावधान संविधान का सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, संघ राज्य क्षेत्र का जो वर्णन है वो भाग आठ में किया गया है, ये बिल्कुल करेक्ट है। अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्र का वर्णन आपको भाग दस में मिलेगा, ये भी करेक्ट है। अधिकरण का वर्णन भाग ग्यारह में बता रहे हैं, जो कि गलत है, ये भाग ग्यारह में नहीं है, अधिकरण मिलेगा आपको। देखो, देखो इसको ना ट्रिब्यूनल्स कहते हैं, ट्रिब्यूनल्स, तो इसका वर्णन मिलेगा आपको भाग चौदह ए में, ठीक है। और ये जो अधिकरण वाला पार्ट था इसे बयालीसवां संविधान संशोधन जो कि हुआ था 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। और इसमें भी दो आर्टिकल हैं, अधिकरण में दो आर्टिकल हैं। कौन कौन से हैं? एक तो आपका 323 ए है और एक और है 323 बी, दोनों आया याद रखिएगा। और ये देखो राजभाषा जो है ये आपके भाग सत्रह में है, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका उत्तर है वो ऑप्शन सी है। आगे बढ़ते हैं, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे आप अनुच्छेद 324, अनुच्छेद 324 में क्या है दिया गया है, निर्वाचन आयोग के बारे में जानकारी जो है वो अनुच्छेद 324 में है। अनुच्छेद 315 में आपका यूपीएससी है, यानी कि लोक सेवा आयोग। अनुच्छेद 280 में ये आपका जो वित्त वित्त आयोग होता है, वित्त आयोग के बारे में जो वर्णन है अनुच्छेद 280 में है। और देखो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जो एससी आयोग बनाया गया था उसके बारे में वर्णन मिलेगा 338 में, जबकि जो एसटी कमीशन था, एसटी आयोग, तो 338 ए के अंतर्गत जो है एसटी कमीशन बनाया गया है, ध्यान दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और इन्हें सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। देखो यहाँ पर संविधान का जो मेकिंग है उसको दिया गया है, आपको ये बताना है कौन सी घटना इसमें पहले घटी है और कौन सी घटना इसमें बाद में घटी है। तो प्रारूप समिति की नियुक्ति ये कब हुई थी बताओ। देखो फ्रेंड्स, प्रारूप समिति की नियुक्ति हुई थी उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। ये बिल्कुल रटा हुआ होना चाहिए कि प्रारूप समिति की जो ड्राफ्टिंग हुई थी ये उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई थी। भारतीय संविधान को अंगीकृत और अधिनियमित कब किया गया था? ये तो बहुत ही आसान है, आपको पता ही होगा कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और भारतीय संविधान के प्रवृत्त होने की तिथि, तो ये तो बिल्कुल सबको रटा हुआ होगा, ये है आपका 26 जनवरी 1950। संविधान सभा की पहली बैठक ये सबसे पहले होती है और इसकी डेट है 9 दिसंबर 1946, ठीक है। तो ये पूरा क्रम होगा और इसको अब आप कालक्रमानुसार व्यवस्थित कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और देखो ये है क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें अभिकथन दिया गया है, कारण दिया गया है, आपको दोनों को पढ़ना है। इसके बाद नीचे जो कूट दिया गया है उसके मुताबिक आपको यहाँ पर आंसर करना है। किसी राज्य की सीमा बदलने की सिफारिश राष्ट्रपति संसद को देता है, यहाँ तक कथन बिल्कुल करेक्ट है। इसके लिए राष्ट्रपति संबंधित राज्य के विधानमंडल द्वारा उस प्रस्ताव पर विचार एक खास अवधि के भीतर प्राप्त करते हैं, ये भी सही, यानी कि अभिकथन जो है आपका करेक्ट है। राष्ट्रपति को उस राज्य विधानमंडल का प्रस्ताव मानना अनिवार्य नहीं है, ये भी सही है। तो ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की व्याख्या करता है, उत्तर बनेगा आपका ऑप्शन ए।
भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर बात हो रही है उपराष्ट्रपति के बारे में। वर्तमान में हमारे जो उपराष्ट्रपति हैं कौन है? जी हाँ, जगदीप धनखड़ जी हैं। तो उपराष्ट्रपति का निर्वाचन जिसे सर्वोच्च न्यायालय द्वारा शून्य घोषित किया गया है के संदर्भ में, तो पहला कथन है कि उपराष्ट्रपति के रूप में इस प्रकार की घोषणा से पूर्व उसके द्वारा किए गए कार्यविधि मान्य होते हैं, सही है। उपराष्ट्रपति के रूप में इस प्रकार की घोषणा होने के दिन उसके द्वारा किए गए कार्यविधि मान्य नहीं होते, ये गलत है। यानी कि यहाँ पर जो आपका केवल पहला वाला विकल्प है, केवल यही आपका यहाँ पर सही है। लोकसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी थी? लोकसभा की पहली महिला स्पीकर थी मीरा कुमार, और ये कब हुई थी? तो ये पंद्रहवीं लोकसभा में हुई थी, ये ध्यान रखना आप। अगला क्वेश्चन है, निम्न युग्मों में कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, तीसरी अनुसूची में क्या दिया गया है? शपथ या प्रतिज्ञान के प्रारूप दिए गए हैं, ये बिल्कुल करेक्ट है। आठवीं अनुसूची में राजभाषाएं दी गई हैं, जो भाषाओं के बारे में वर्णन है वो दिया गया है आपकी आठवीं अनुसूची में। और ये देखो नौवीं अनुसूची, राज्यसभा में स्थानों का आवंटन। तो ध्यान देना कि भारतीय संविधान ने प्रारंभ में, ध्यान देना इस पर कि जो राज्यसभा में स्थानों का आवंटन किया था वो चौथी अनुसूची में किया था, यानी कि ये जो आपका विकल्प होगा राज्यसभा में स्थानों का आवंटन, ये मिलेगा आपको चौथी अनुसूची में, ठीक है, चौथी अनुसूची। और नौवीं नौवीं जो आपकी अनुसूची है, नौवीं अनुसूची, इसमें क्या है? तो केंद्र और राज्य के ऐसे कानून जिसे न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है, इसका वर्णन मिलता है नौवीं अनुसूची में। और दसवीं अनुसूची के बारे में आप जानते हैं, दल परिवर्तन से संबंधित है ये, और ये ऑप्शन डी है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर जो आपका उत्तर है वो ऑप्शन सी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान ने प्रारंभ में किस अवधि के लिए सभी सरकारी उद्देश्यों के लिए अंग्रेजी भाषा के उपयोग के लिए अनुमति प्रदान की थी? तो पंद्रह वर्ष के लिए। इसे 1965 तक के लिए लागू किया गया था, ध्यान देना। अब देखो कथन है कि राष्ट्रपति संसद का भाग है, ये बिल्कुल करेक्ट है। संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की सहमति के बिना कानून नहीं बन सकता, ये भी सही है। तो आर और ए दोनों सही है और आर ए की व्याख्या करता है। यहाँ पर उत्तर बनेगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देखिए, संघ वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो बात क्या हो रही है कि वित्त आयोग के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो वित्त आयोग में एक अध्यक्ष तथा छह सदस्य होते हैं, ये गलत है, यहाँ पर पाँच होना चाहिए था, ठीक है। तो फिलहाल आपको मिला दें कि सिर्फ पाँच ही होते हैं, अध्यक्ष और सदस्य को मिलाकर कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? पाँच होते हैं। इसमें मतलब मिला जुला के एक आपका अध्यक्ष हो जाएगा, चार सदस्य हो जाएंगे, कुल संख्या यहाँ पर पाँच होती है।
यह अपना प्रतिवेदन नीति आयोग को प्रस्तुत करता है, तो ऐसा भी नहीं है। वित्त आयोग जो है वो अपना जो प्रतिवेदन है वो नीति आयोग को नहीं देता है, बल्कि वो प्रेसिडेंट को देता है, राष्ट्रपति को देता है। तो ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर पहला भी कथन गलत, दूसरा भी कथन गलत, यानी कि उत्तर बनेगा आपका ऑप्शन डी, ना तो एक ना तो दो। ठीक है। वित्त आयोग के बारे में जो आपको अनुच्छेद है, मैंने बताया था आपको ऊपर ही कि अनुच्छेद 280 ये वित्त आयोग से संबंधित है। इसके बाद है कि नीचे उच्चतम न्यायालय को मौलिक अधिकारों के हनन रोकने के लिए रिट जारी करने की शक्ति के संबंध में दो कथन दिए गए हैं। बात हो रही है यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के बारे में, उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के मौलिक अधिकारों के हनन रोकने के लिए रिट जारी करने की शक्ति के संबंध में दो कथन दिए गए हैं। पहला है कि उच्चतम न्यायालय को यह शक्ति प्रदत्त है कि वह बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण रिट जो भी मूल अधिकारों को लागू करने के लिए समुचित हो उस रिट का प्रयोग कर सकती है। ठीक है। और दूसरा है कि संसद को अधिकार है कि वह कानून बनाकर किसी अन्य न्यायालय को अपनी आधिकारिक स्थानीय सीमाओं के भीतर उच्चतम न्यायालय की दी गई इन शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों ही यहाँ पर आपके सही हैं। बिल्कुल ध्यान देना कि दोनों विकल्प आपके यहाँ पर सही हैं, एक और दो दोनों आपके करेक्ट हैं। भारत के महान्यायवादी, भारत का जो अटॉर्नी जनरल होता है, जिसका वर्णन आपको मिलेगा अनुच्छेद 76 के अंतर्गत, के संदर्भ में यहाँ पर दो कथन हैं। महान्यायवादी के पद पर, महा यानी कि अटॉर्नी जनरल के पद पर ऐसे व्यक्ति की नियुक्ति होगी जो कि उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए अर्हित हो, बिल्कुल सही है। महान्यायवादी को उसके पद से उसी प्रक्रिया से हटाया जा सकता है जैसे कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को, तो ये गलत है। यानी कि यहाँ पर जो पहला विकल्प है केवल यही सही है, तो विकल्प ए आपका करेक्ट है। भारत के एक राज्य में विधान परिषद के गठन के संदर्भ में निम्न में कौन सा कथन सही है? तो क्या बात हो रही है, राज्य में जो विधान परिषद होता है, आपको मैं यहाँ पर एक होमवर्क देता हूँ, तो बताओ ये कि वर्तमान समय में भारत के किन किन राज्यों में विधान परिषद है। ठीक है, किन किन राज्यों में विधान परिषद है, बस इतना आपको बता देना है। तो एक विधान परिषद में उस राज्य की विधानसभा की कुल सदस्य संख्या के एक तिहाई से अधिक सदस्य नहीं हो सकते हैं, ये बिल्कुल सही है। एक राज्य की विधान परिषद में कम से कम 40 सदस्य और होने चाहिए, ये भी सही है। यानी कि एक और दो दोनों ही आपके यहाँ पर करेक्ट हैं। और जो आपका ये विधान परिषद है, विधान परिषद, इसका उल्लेख जो है वो अनुच्छेद 171 में दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन होगा कि संसद में उत्तर प्रदेश के प्रतिनिधित्व के संदर्भ में दो कथन दिए गए हैं। एक यह है कि राज्यसभा के लिए उत्तर प्रदेश को 31 सीटें आवंटित हैं, सही है। लोकसभा के 80 सदस्य उत्तर प्रदेश से निर्वाचित होते हैं, ये भी सही है। तो एक और दो दोनों ही यहाँ पर आपके करेक्ट हैं।
तो इसका सही उत्तर बनेगा ऑप्शन सी। संसद के सचिवालय में पदों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? संसद के प्रत्येक सदन के सचिवालय के लिए, जैसा कि आप जानते हैं संसद के दो सदन होते हैं, उच्च सदन और निम्न सदन। उच्च सदन यानी कि राज्यसभा, निम्न सदन यानी कि लोकसभा के सचिवालय के लिए दोनों सदनों का जो सचिवालय होता है वो अलग अलग होता है, आप ये भी जानते हैं। सम्मिलित पदों को सृजित किया जा सकता है, बिल्कुल सही है। और संसद को अपने किसी भी सदन के सचिवालयी स्टाफ की सेवा शर्तों को विनियमित करने का अधिकार होता है, ये भी सही है। यानी कि पंद्रह का एक और दो दोनों सही है, उत्तर है ऑप्शन सी। ग्राम सभा से संबंधित कौन सा कथन सत्य नहीं है? देखना है कि कौन सा सही नहीं है, ठीक है। इसके कार्य और शक्तियां ग्राम स्तर पर उसी प्रकार हैं जैसे कि राज्य व्यवस्थापिका के राज्य स्तर पर होते हैं, ये तो करेक्ट है। इसकी शक्तियों का निर्धारण केंद्रीय सरकार के द्वारा होता है, ये आपका जो है गलत हो जाएगा। और देखो क्या है ना कि इसकी शक्तियों का निर्धारण जो होता है ना वो राज्य सरकार के द्वारा निर्धारित किया जाता है। तो यहाँ पर आ, यह एक ग्राम स्तर की सभा है जिसमें पंचायत के पंचायत क्षेत्र के सभी पंजीकृत मतदाता शामिल होते हैं, ये भी सही है। तो यहाँ पर जो आपका उत्तर बनेगा वो ऑप्शन बी बनेगा, ठीक है। पंचायतों के समस्त चुनावों का संचालन कौन करता है? पंचायत का जो चुनाव होता है उसका संचालन राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा किया जाता है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही है। पंचायती राज पर अशोक मेहता समिति प्रतिवेदन जो कि आया था 1977 में की प्रमुख सिफारिशों के संदर्भ में, देखो यहाँ पर दो कथन दिए गए हैं। पंचायती राज के तीन स्तरीय व्यवस्था के स्थान पर द्विस्तरीय व्यवस्था होनी चाहिए, यानी कि पंचायती राज में त्रिस्तरीय व्यवस्था की जगह उन्होंने कहा था कि द्विस्तरीय व्यवस्था होनी चाहिए, ये कथन आपका सही है। राज्य स्तर के नीचे पर्यवेक्षण हेतु खंड को विकेंद्रीकरण का प्रथम बिंदु माना जाना चाहिए, ये आपका यहाँ पर गलत है। तो केवल आपका जो पहला विकल्प है ये आपका यहाँ पर सही है, ध्यान देना, ठीक है। तो आपको बताना चाहेंगे फ्रेंड्स कि पंचायती राज पर अशोक मेहता समिति का प्रतिवेदन आया था 1977 में और इसमें कुल मिला के 132 सिफारिशें जो थी वो शामिल थीं। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के एक न्यायाधीश का त्यागपत्र किसको संबोधित होता है? तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। कौन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 का हिस्सा नहीं है? तो अनुच्छेद 20 में आपको पता ही है कि कुल मिला के यहाँ पर अनुच्छेद 20 में तीन भाग हैं। आपको बताना चाहेंगे जो आपका बीस एक है वो कायोत्तर विधि से संबंधित है, इसको लिखते हैं कायोत्तर विधि। और इसके बाद आपका मिलेगा बीस दो, दोहरे दंड की धारा और बीस तीन है अपने विरुद्ध साक्षी होने से निषेध। तो यहाँ पर देखेंगे स्वयं अपने विरुद्ध साक्षी होने से निषेध, तो ये आपका ये भी हो जाएगा। दोहरे दंड की धारा ये आपका मिल जाएगा, ये भी हो जाएगा, और कायतर विधि, तो तीनों ही बीस एक, बीस दो और बीस तीन में है क्रम से। ये आपका जो ऑप्शन सी है यह अनुच्छेद बीस में शामिल नहीं है, यातना के विरुद्ध निषेध, तो ऑप्शन सी ही आपका जो है यहाँ पर आंसर है। कौन सा प्रावधान नीति निर्देशक तत्वों तथा मौलिक कर्तव्यों दोनों का एक भाग है? कौन सा प्रावधान नीति निर्देशक तत्व में, में भी है और मौलिक कर्तव्य दोनों में है? तो ध्यान देना फ्रेंड्स कि अगर हम देखें जो नीति निर्देशक तत्व का अड़तालीस का है, ठीक है, नीति निर्देशक तत्व का जो ये आपको बता देते हैं नीति निर्देशक तत्व, ठीक है, इसका जो अनुच्छेद अड़तालीस का है और मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य इसमें देखेंगे आप इक्यावन का, दोनों में पर्यावरण का संरक्षण के बारे में बात की गई है, तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट है। संसद की संयुक्त बैठक के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। अनुच्छेद कुछ दशाओं में, देखो यहाँ पर जो इंग्लिश वर्जन है वो आपको देखना चाहिए क्योंकि यहाँ पर हिंदी वर्जन में थोड़ी त्रुटि हो गई थी। यहाँ पर बात हो रही है अनुच्छेद एक सौ नौ लिखा गया था, ठीक है, एग्जाम में आया था अनुच्छेद एक सौ नौ, जबकि सही होता है अनुच्छेद एक सौ आठ। तो पहला कथन यहाँ पर गलत हो गया था। लिखा गया था कि अनुच्छेद एक सौ नौ कुछ दशाओं में संसद की दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान करती है, तो अनुच्छेद एक सौ नौ नहीं, अगर यहाँ पर एक सौ आठ होता तब ये कथन सही होता, तो यहाँ पर जो कथन था वो गलत था। दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता स्पीकर करते हैं, ये सही था। तो केवल यहाँ पर जो दूसरा विकल्प था ये सही था, पहला विकल्प आपका यहाँ पर गलत था, उत्तर था ऑप्शन बी। फिर अगला क्वेश्चन था कि प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संदर्भ में निम्न में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है। एग्जैक्टली ये क्वेश्चन होना चाहिए था कि जो यूरोपियों ने आक्रमण किया था तो उसका क्रम क्या है। तो देखो सबसे पहले तो आक्रमण हुआ था यूनानियों का, उसके बाद शक आए थे, फिर कुषाण आए थे, तो उत्तर बनेगा आपका ऑप्शन ए। मिलिंद पन्हू राजा मिलिंद तथा एक बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद रूप में है, वो उस भिक्षु का नाम आपसे पूछा गया था। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर देखो नागार्जुन और नागसेन दोनों एक ही व्यक्ति थे। अब यहाँ पर आयोग ने इसका उत्तर ऑप्शन सी को माना है, लेकिन नागार्जुन नागसेन दोनों ही इसका उत्तर है, क्योंकि नागार्जुन ही नागसेन था, ठीक है, गंगाधर ही शक्तिमान था। तो यहाँ पर चरक संहिता कितने अध्यायों और खंडों में विभाजित है? तो देखो ये आयुर्वेद पर एक बहुत ही मशहूर किताब है चरक संहिता, जिसको महर्षि चरक ने लिखा है, और इनका जो जन्म हुआ था वो तीन सौ बीसी में हुआ था। कई बार एग्जाम में भी आता है कि जो चरक थे वो किस वंश के दरबारी चिकित्सक थे? तो याद रखना कि यह जो कुषाण वंश है और राजा कनिष्क हुआ था, उसी के दरबारी चिकित्सक थे चरक। इन्होंने जो चरक संहिता लिखी है उसमें 120 अध्याय हैं और 8 खंड हैं, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। वैदिक कालीन प्रशासन में जो भागदू होता था कौन होता था? वैदिक कालीन प्रशासन में भागदू जो होता था वो कौन होता था? तो वो होता था राजस्व कर जमा करने वाला अधिकारी। पुरातात्विक स्थल है और वर्तमान में स्थान। तो देखो यूपी में कहावत होती है निवासा। निवासा मतलब आप एक गांव के रहने वाले हों और आपको कहीं पर आपका कोई रिश्तेदार हो, वो बुला के कहे कि भैया आप यहीं रहो और अपनी उम्र आप वहीं पे गुजार दो, तो उसको कहते हैं निवासा। हालांकि ये एक पुरातात्विक स्थल है, मैं बस आपको याद करने के लिए ये ट्रिक दे रहा हूँ। निवासा का मतलब होता है कि आओ रहो। तो यूपी में ज़्यादातर लोग कहाँ रहते हैं बताओ? बम्बई चले जाते हैं, तो निवासा सबको मिल जाता है कहाँ पर? महाराष्ट्र में, याद रखना। इसके बाद बात होगी ईसमपुर के बारे में। ईसमपुर, ईसम, तो भैया कर्नाटक, नाटक करो और उसको सम कर दो। डिडवाना मिलेगा आपको नागौर में, जो कि कहाँ पर है? राजस्थान में है। और गुडियाम गुफा, अब एक ही ऑप्शन है तो तमिलनाडु में, ये आपको मैच कराना था, ठीक है। निम्नलिखित में कौन हड़प्पा संस्कृति के पूर्वी सीमांत का निर्धारण करता है? ध्यान देना कि हमारी जो हड़प्पा संस्कृति है, इस प्रकार से देखें तो सबसे यहाँ पर उत्तर में और दक्षिण में, पूरब में और पश्चिम में जो इसकी सीमा थी वो कितनी थी? ध्यान देना कि पूर्वी सीमा जो थी वो आलमगीरपुर मेरठ में थी, यूपी के आलमगीरपुर मेरठ में थी। इसके अलावा जो उत्तरी सीमा है वो जम्मू और कश्मीर में मांडा में थी, नाम है इसका मांडा। अब दक्षिण आ रहा है तो दक्षिण में इसकी जो सीमा थी वो कहाँ पर थी? दायमाबाद महाराष्ट्र में थी, महाराष्ट्र के दायमाबाद में। और ये जो पश्चिमी सीमा थी ये थी बलूचिस्तान तक, ठीक है। तो हड़प्पा संस्कृति के पूर्वी सीमांत का निर्धारण जो है कौन सा करता है? तो ये आपका यूपी में जो आलमगीरपुर है, ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट है। पुराणों के बारे में दो यहाँ पर बिंदु दिए गए हैं, मैं तीन बताऊंगा आपको। विष्णु पुराण से मौर्य वंश की जानकारी मिलती है, करेक्ट। वायु पुराण से गुप्त शासन की जानकारी मिलती है, करेक्ट। और ये बताओ कि मत्स्य पुराण से किसकी जानकारी मिलती है? तो देखो जो सबसे पुराना और प्रमाणिक यहाँ पर पुराण है वो मत्स्य पुराण माना जाता है, और इसी में आपको सातवाहन वंश की जानकारी भी दी गई है, सातवाहन वंश, ये ध्यान देना। फिलहाल यहाँ पर तो दोनों कथन आपके करेक्ट हैं। इसके बाद देखो वैशेषिका, न्याय मीमांसा और उत्तर मीमांसा, ये ब्राह्मण ग्रंथ हैं, इनके लेखक के बारे में आपसे पूछा गया है, सॉरी ये दर्शन के ग्रंथ हैं, इनके लेखक के बारे में आपसे पूछा गया है। तो वैशेषिका के जो थे वो कणाद थे, पतंजलि नहीं थे बल्कि कणाद या कण्व ऋषि इनको आप कहेंगे। और मीमांसा, मीमांसा के लिए यहाँ पर जैमिनी हो जाएंगे आपके, ठीक है। न्याय दर्शन जो था वो गौतम से संबंधित था, ये आपका करेक्ट है। तो यही आपका सही सुमेलित है, यही आपका उत्तर है। उत्तर मीमांसा को लिखा है महर्षि बादरायण ने। किसने लिखा है? महर्षि बादरायण ने लिखा है, ये ध्यान देना। इसके अलावा एक और है सांख्य दर्शन। सांख्य दर्शन के रचयिता माने जाते हैं कपिल, कपिल। और एक योग दर्शन है, ये तो आप जानते होंगे, पतंजलि, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कैप्टन हॉकिंस के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा सही है? तो कैप्टन हॉकिंस 1611 में जेम्स फर्स्ट के दूत के रूप में भारत आया था। वह तुर्की भाषा का बहुत अच्छा ज्ञाता था, ये तो आपका सही है, लेकिन वह 1608 में आया था, 1608 में आया था। तो पहला कथन आपका गलत है, यानी कि केवल दो आपका यहाँ पर सही है। खरीतादार किसे कहते थे? फरमानों को भेजने वाला अधिकारी, परगना का प्रमुख अफसर, शाही महल का प्रधान संरक्षक, अधिकारी जो हिसाब किताब में प्रवीण होता था। तो देखो यहाँ पर जो खरीदादार कहा जाता था वो फरमानों को भेजने वाला अधिकारी होता था। ऑप्शन ए आपका सही है। यहाँ पर आपको बताना है कि मिरात सिकंदरी, बुरहान मासिर, रियाज उस सलातिन और रियाजुल उनसा के लेखक कौन हैं। तो आइए इसको फटाफट मिला लेते हैं। देखो जो मिरात सिकंदरी है ये इसमें जो है गुजरात विजय के बारे में वर्णन आपको मिलेगा, गुजरात विजय के बारे में, ठीक है। और बुरहान मासिर में, बुरहान मासिर बहमनी के अहमदनगर का साम्राज्य मिलेगा आपको, तो दो का यहाँ पर मैच हो जाएगा बी का दो। रियाज उस सलातिन में क्या लिखा गया है? रियाज उस सलातिन में बंगाल का इतिहास मिलेगा आपको। और रियाज उल इंसा तो एक ही बचा हुआ है और वो है आपका कौन सा? तो महमूद गवां के पत्रों का संग्रह है रिवाज उल इंसा। तो इस प्रकार से इसको आप मैच करा लेंगे। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इल्तुतमिश रजिया के पिता थे, करेक्ट है। शाह तुर्कन इल्तुतमिश की पत्नी थी, करेक्ट है। गुलबदन बेगम बाबर की पुत्री थी, ये भी सही है। हमीदा बानो बेगम अलाउद्दीन खिलजी की पत्नी थी, नहीं। आपको बताइए कि हमीदा बानो बेगम अकबर की माता और हुमायूं की पत्नी थी, तो ऑप्शन सी जो है ये सुमेलित नहीं है और यही आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पेशवाओं के क्रम के बारे में आपसे प्रश्न पूछ रहे हैं। जैसे कि बालाजी विश्वनाथ, इनका जो क्रम है वो 1714 से लेकर 1720 तक है। बाजीराव प्रथम 1720 से लेकर 1740 तक। नारायण राव तो यहाँ पर 1772 से लेकर 1774 तक रहा था नारायण राव। माधव राव प्रथम के बारे में बात हो रही है यहाँ पर, तो माधव राव प्रथम 1761 से लेकर 1772 तक रहा था। जो पूरा क्रम था वो इस प्रकार से था कि बालाजी विश्वनाथ, इसके बाद बाजीराव प्रथम, फिर नाना साहब, फिर माधव राव और फिर अंत में नारायण राव, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन नंबर 35 है उसमें डी विकल्प आपका सही है। ये जो आपका डी विकल्प यहाँ पर दिया गया है 1 2 4 3, ये करेक्ट है।
कश्मीर के किस शासक ने जजिया और गौ हत्या को समाप्त कर दिया था? तो जैनुल आबिदीन, जिसको कश्मीर का अकबर भी कहा गया है। फिर अगला क्वेश्चन है कि कौन फिरोज तुगलक के नागरकोट अभियान के दौरान संग्रहित 300 संस्कृत पुस्तकों का अनुवाद किया था? तो ये था Azizuddin Khan, option A correct है। संगीत की जो टप्पा शैली थी यह किस मुगल सम्राट के दरबार में परिष्कृत और विकसित हुई थी? तो मोहम्मद शाह के, यानी कि ऑप्शन डी। और देखो यहाँ पर ना इसको बिल्कुल आप याद कर पाओगे बहुत ही आसानी से, ध्यान से सुनना। यहाँ पर जो नाम है उसी से आपको मैच करा देना है। दयाबाई, दयाबाई मतलब दया और विनय समानार्थी लग रहे हैं, तो ये बिल्कुल आपका करेक्ट है। सहजोबाई, सहज, ये भी करेक्ट है। सोन कुमारी, स्वर्ण माने सोना, ये भी करेक्ट है। गंगाबाई गणेश देव लीला, ये आपका गलत है और यही पूछ भी रहा है तो यही आपका उत्तर बन जाएगा, गंगाबाई। इसके बाद देखते हैं कौन सा एक अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का स्थान और विद्रोह का प्रारंभ सही सुमेलित नहीं है। तो देखो यहाँ पर बैरकपुर में जो विद्रोह हुआ था वो 29 मार्च अट्ठारह सौ सत्तावन में हुआ था, ये आपका करेक्ट है। मेरठ में 10 मई अट्ठारह सौ सत्तावन को लड़ाई शुरू हुई, ये भी करेक्ट है। लखनऊ में 4 जून अठारह सौ सत्तावन में, ये भी सही है। झांसी में भी जो मामला शुरू हुआ था विद्रोह वाला, वो जून में शुरू हुआ था, ना कि मई में। तो यहाँ पर जो सही सुमेलित नहीं है वो ऑप्शन डी वाला है, यही आपका उत्तर है। फिर आगे बढ़ते हैं, 1918 के संयुक्त प्रांत किसान सभा का गठन किस नेता ने किया था? 1918 में जो संयुक्त प्रांत मतलब उत्तर प्रदेश के बारे में बात हो रही है, यूपी में जो किसान सभा का गठन किया गया था उसे किया गया था इंद्र नारायण द्विवेदी के द्वारा। ऑप्शन बी आपका यहाँ पर सही है, ठीक है, ऑप्शन बी। इसके बाद है कि कौन सा संगठन दिल्ली में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने के लिए उत्तरदायी था? तो ये घटना कब घटी थी? ये 1912 में घटना घटी थी और इसके लिए जो जिम्मेदार संगठन माना जाता है वो अनुशीलन समिति को माना जाता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। किस अधिनियम द्वारा 120 सदस्यों वाले चैम्बर ऑफ प्रिंसेस की स्थापना की गई थी? ठीक है, अब देखो ये जो आ, आपका ये वाला मैटर है वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने के लिए जो मुख्य रूप से आरोप आया था वो रास बिहारी बोस पर आया था, ठीक है, लेकिन इसका सबूत कोई दे नहीं पाया, फिर भी रास बिहारी बोस को जो है फांसी पर लटका दिया गया था। ये देखो चैम्बर ऑफ प्रिंसेस की स्थापना की गई थी कब? तो जब आपका 1919 का जो अधिनियम आया था उसी में की गई थी चैम्बर ऑफ प्रिंसेस की स्थापना। ईवी रामस्वामी नायकर के बारे में यहाँ पर दो कथन है। नाम क्या है? ईवी रामस्वामी नायकर। पहला कथन देखिए, उन्होंने असहयोग आंदोलन में हिस्सा लिया था और उन्होंने 1925 में कांग्रेस को छोड़ दिया था, दोनों सही है। और इन्होंने आरोप लगाया कि कांग्रेस में ब्राह्मणों को जो प्रतिनिधित्व है और सम्मान है वो नहीं मिल रहा है, तो इसमें हम रहेंगे नहीं। फिलहाल यहाँ पर जो दोनों कथन है वो आपके दोनों यहाँ पर सही हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा आज़ाद हिंद फौज के हिस्से के रूप में गठित जो महिला रेजिमेंट थी उसका नाम था रानी झांसी रेजिमेंट, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट है। अट्ठारह सौ सत्तावन में बरेली उत्तर प्रदेश में क्रांति का नेता कौन था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अट्ठारह सौ सत्तावन में जो बरेली में क्रांति हुई थी तो हजरत महल तो लखनऊ में थी, आपको पता ही है। अब यहाँ पर उत्तर क्या बनेगा? खान बहादुर खान, यानी कि 46 का बी सही है। आगे बढ़ते हैं। कालक्रमानुसार आपको जो है इन घटनाओं को बता जो है बिल्कुल क्रम में लगाना है। होम रूल आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, जलियांवाला बाग हत्याकांड और मोपला विद्रोह। मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ क्रम से, बिल्कुल आप सेट कर लेना इसको। होम रूल आंदोलन जो था ये अप्रैल 1916 में हुआ था, अप्रैल 1916 में। खिलाफत आंदोलन ये 1919 में स्टार्ट हुआ और चला था 1921 तक। जलियांवाला बाग हत्याकांड ये 1919 में हुआ था तेरह अप्रैल के दिन। और मोपला विद्रोह जो था ये दो बार हुआ था, लेकिन दूसरी बार हुआ था 1921 में। तो यहाँ पर ध्यान देना कि जो खिलाफत आंदोलन था ये जनवरी 1921 में समाप्त हो गया था और मोपला विद्रोह जो था ये अगस्त 1921 में शुरू हुआ था। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं कि सबसे कौन सी घटना अंतिम थी, तो मोपला विद्रोह ही यहाँ पर आपका उत्तर होगा। मोपला विद्रोह जो कि हुआ था 1921 में, अगस्त 1921 में, तो ये सबसे अंतिम घटना थी इन घटनाओं में। इसके बाद है कि कौन मैं, अच्छा आपको वो एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ, बताना है आपको, सरल क्वेश्चन है। मोपला विद्रोह जो हुआ था ये कहाँ पर हुआ था, ये आपको बस इतना बता देना है। अगला क्वेश्चन है, कौन महिला स्वतंत्रता सेनानी भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित नहीं है? तो भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया था मातंगिनी हजरा ने भी, अरुणा आसिफ अली ने भी और कनकलता बरुआ ने भी, लेकिन शांति घोष ने भारत छोड़ो आंदोलन में पार्टिसिपेट नहीं किया था। इन्होंने एक जिलाधिकारी की 1931 में गोली मारकर हत्या कर दी थी। कब किया था इन्होंने? 1931 में। यहाँ पर देखिए कौन सा मतलब जोड़ा जो है सुमेलित नहीं है। मंजरा ये गोदावरी की सहायक नदी है, करेक्ट है। हेमावती कावेरी की सहायक नदी है, ये भी करेक्ट है। कृष्णा की एक सहायक नदी है मालप्रभा, ये भी सही है। प्राणहिता महानदी की नहीं बल्कि प्राणहिता जो है ये गोदावरी की सहायक नदी है, तो ऑप्शन डी आपका जो है सुमेलित नहीं था। किस स्थान पर अलकनंदा और भागीरथी मिल जाती हैं? तो आपको पता ही है कि देवप्रयाग में मिलती हैं, ऑप्शन डी करेक्ट है। लेटराइट मिट्टी के बारे में दो कथन दिए गए हैं। यह मिट्टी उच्च तापमान एवं भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में विकसित होती है और इस मिट्टी में लौह ऑक्साइड एवं एल्यूमिनियम की कमी पाई जाती है। तो 51 में अगर देखेंगे तो आपका उत्तर बनेगा केवल एक आपका सही है। यह मिट्टी जो है वह उच्च तापमान और भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में विकसित होती है और इस मिट्टी में लौह ऑक्साइड और एल्यूमिनियम की कमी नहीं होती, बल्कि यहाँ पर ये समृद्ध होती है लौह ऑक्साइड और एल्यूमिनियम से, ठीक है।
फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि पराबैंगनी विकिरण यानी कि अल्ट्रावायलेट जो रेज होती है, अल्ट्रावायलेट रेज को अवशोषित करने वाली ओजोन परत ये मिलती है आपको स्ट्रेटोस्फीयर में यानी कि समताप मंडल में, याद रखना। देखो अब देखेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पर नदियाँ हैं और उनके उद्गम स्थल हैं। जैसे कि यमुना जो है वो निकल जाती है यमुनोत्री से, ये करेक्ट है। कृष्णा नदी जो है वो कहाँ से निकलती है, तो ये महाबलेश्वर से निकलती है जो कि क्या है महाराष्ट्र में। गोदावरी नदी ये निकलेगी त्र्यंबकेश्वर से, ये नासिक में स्थित है। और महानदी निकलती है सिहावा से, तो ये आपका क्रम बनेगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, नीचे दो कथन दिए गए हैं, कथन एक और कथन दो। तो अभी कथन है कि दक्षिण पश्चिम मानसून मौसम के दौरान तमिलनाडु तट शुष्क रहता है, ये तो करेक्ट है। क्यों रहता है, बता रहे हैं कारण कि तमिलनाडु तट बंगाल की खाड़ी के शाखा के समानांतर स्थित है और दक्षिण पश्चिम मानसून की अरब सागर वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित है, ये भी करेक्ट है, यही वजह भी है। तो आर ए की व्याख्या भी करता है, दोनों सही भी हैं, तो उत्तर बनेगा ऑप्शन डी। ये देखो आपका रामगंगा नदी कन्नौज के पास गंगा नदी में मिलती है, बिल्कुल करेक्ट है। और बेतवा नदी जो है यह प्रयागराज के पास यमुना नदी में मिलती है, तो बेतवा नदी जो है वो प्रयागराज में नहीं बल्कि हमीरपुर में मिलती है। तो यहाँ पर जो पहला विकल्प है केवल वही सही है, ऑप्शन ए। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पर स्थित है, तो आपको पता ही है चंदौली में स्थित है, वाराणसी के पास एक छोटा सा जिला है चंदौली, वहीं पर मिलेगा आपको चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य। अगला क्वेश्चन देखिए, अघिल, अघिल जो यहाँ पर कौन सा एक दर्रा सही सुमेलित है, कौन सा एक दर्रा है और राज्य है, तो अघिल पास मिलेगा आपको यहाँ पर, बता रहे हैं अरुणाचल प्रदेश में, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अघिल दर्रा यह काराकोरम पर्वत श्रेणी का एक हिस्सा है जो कि लद्दाख में स्थित है, तो अगर यहाँ पर लद्दाख होता तो आपका जो उत्तर होता वो करेक्ट हो जाता। दीफू दर्रा ये आपको मिलेगा कहाँ पर, अरुणाचल प्रदेश में मिलेगा दीफू दर्रा। दीफू दर्रा भारत, चीन और म्यांमार की विवादित त्रिबिंदु सीमा पर स्थित है। और नीति और माना दर्रा, ये दोनों दर्रे जो हैं वो कहाँ पर स्थित हैं, तो उत्तराखंड में स्थित हैं, यानी कि यहाँ पर जो आपका सी है वो केवल करेक्ट है। माना दर्रा हिमाचल प्रदेश में नहीं है बल्कि यह उत्तराखंड में है, ये याद रखना। सिवाना समुद्र एवं कलपक्कम क्रमशः किसके लिए महत्वपूर्ण है, तो सिवाना समुद्र नामक जो स्थान है यह जल विद्युत ऊर्जा के लिए जाना जाता है और कर्नाटक के चामराज जिले में यह स्थित है। तो यहाँ पर जल विद्युत ये सही हो गया सिवाना समुद्र के बारे में। कलपक्कम जो है यह नाभिकीय ऊर्जा के बारे में संबंधित है, तो कलपक्कम कहाँ पर मिलेगा, यह कलपक्कम मिलेगा आपको तमिलनाडु में, ठीक है। कलपक्कम कहाँ पर मिलेगा, तमिलनाडु में आपको मिलेगा, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। फिर आगे बढ़ते हैं यूपी के बारे में। पहला बिंदु है कि राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग 12.8% वन है, ये गलत है।
यूपी का जो कुल क्षेत्रफल है उसका 9.23% ही केवल वन है, ठीक है। जौनपुर, गाजीपुर और बलिया जिलों में कोई वन भूमि नहीं है, ये भी आपका गलत है। तो पहला भी गलत और दूसरा भी गलत, तो ना तो एक सही है और ना ही दो सही है। ध्यान देना यहाँ पर कि जो आपका जौनपुर, गाजीपुर और बलिया लिखा गया है, तो ध्यान देना इस पर कि यूपी के जो न्यूनतम वन क्षेत्रफल वाले ज़िले हैं उनमें भदोही है, मऊ है और मैनपुरी है। कौन कौन है? भदोही, मऊ और मैनपुरी है। जबकि जो न्यूनतम वन प्रतिशत वाले ज़िले हैं वो भदोही, मैनपुरी और देवरिया हैं। तो इनमें तो इनका नाम ही नहीं आ रहा है, तो दूसरा विकल्प ही आपका यहाँ पर करेक्ट है। अगर शून्य होता तो मतलब यहाँ पर ये अर्थ निकलता ना कि आ, बिल्कुल वन शून्य है, तो इसलिए यहाँ पर न तो एक सही है और ना ही दो सही है। कौन सा बंदरगाह देश सही सुमेलित नहीं है? रॉटरडैम मिलेगा आपको नीदरलैंड में, इगारका मिलेगा आपको रूस में, चीन में नहीं है ये। मांटेवीडियो मिलेगा उरुग्वे में, जकार्ता मिलेगा आपको इंडोनेशिया में। तो आपका जो उत्तर है वो ऑप्शन बी है, इगारका। इगारका बंदरगाह कहाँ पर है? ये रूस में स्थित है। फिर आगे बढ़ते हैं, वेंगुला प्रशांत महासागर की एक ठंडी धारा है। वेंगुला बता रहे हैं कि कौन सा कथन सत्य है, एक कथन इसमें सत्य है, बस वही आपको बताना है। तो देखो वेंगुला प्रशांत महासागर की एक ठंडी धारा बता रहे हैं, जबकि वेंगुला जो है यह दक्षिण अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है। तो प्रशांत की नहीं है, बल्कि यह जो धारा है वेंगुला वो दक्षिण अटलांटिक दक्षिण अटलांटिक महासागर की एक ठंडी धारा है। अगर ये कथन होता तब ये सही होता। यदि पृथ्वी, यदि जो आपका सूर्य है, सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा, ठीक है, ये आपका सूर्य हो गया, ये पृथ्वी हो गई और ये चंद्रमा हो गया, एक सीध में हो तो यह स्थिति जो है वो दीर्घ ज्वार की होती है, ना कि लघु ज्वार की। तो ध्यान देना, यहाँ पर दीर्घ ज्वार होता तब ये सही होता, यानी कि पहला भी गलत, दूसरा भी गलत। तीसरा देखते हैं, महासागरीय लवणता कर्क एवं मकर रेखाओं पर अधिकतम होती है, ये सही है। पृथ्वी पर प्रतिदिन ठीक 12 घंटे 30 मिनट बाद ज्वार आता है, तो ऐसा नहीं है। पृथ्वी पर प्रतिदिन जो है 12 घंटे 26 मिनट के बाद, 26 मिनट के बाद ज्वार आता है, तब ये आपका सही होता है, यानी कि डी भी आपका गलत है, तो केवल सी आपका यहाँ पर करेक्ट है। संयुक्त राज्य अमेरिका और मैक्सिको के बीच सीमा पर जो नदी स्थित है वो है रियो ग्रांडे, ऑप्शन बी। तो बस रटने वाला प्रश्न है ये। अगला क्वेश्चन है कि रेगिस्तानों पर विचार करिए और उन्हें उनके आकार के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करिए, यानी कि सबसे बड़ा जो होगा वो सबसे अंत में आएगा, सबसे छोटा जो आएगा वो आ, मतलब सबसे छोटा वाला सबसे पहले आएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका ग्रैंड सैंडी मरुस्थल आएगा, सबसे पहले यही आएगा, पहले स्थान पर रखेंगे इसको। और ये मिलेगा आपको कहाँ पर, तो ये आपको मिलेगा ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। इससे बड़ा है आपका गोबी मरुस्थल, गोबी मरुस्थल तो ये कहाँ पर है, चीन और मंगोलिया में स्थित है, ये दूसरे स्थान पर आएगा, चीन और मंगोलिया में आपको मिलेगा।
और जो सहारा मरुस्थल है ये कहाँ पर स्थित है? सॉरी, सहारा मरुस्थल ये लास्ट में आएगा, उससे पहले आएगा आपका अरेबियन। तो तीसरे स्थान पर आ रहा है आपका अरेबियन। तो अरेबियन मरुस्थल जो है ये पश्चिम एशिया में है। और फिर आएगा आपका चौथे स्थान पर, सबसे लास्ट में आएगा सहारा मरुस्थल, जो कि कहाँ पर मिलेगा? साउथ अफ्रीका में आपको मिलेगा, साउथ अफ्रीका में। तो आपका क्रम यहाँ पर क्या बन रहा है आप खुद देख सकते हैं। और इसके बाद हम क्रम से आगे बढ़ते हैं। वैसे अगर इसका उत्तर आप जानना चाहते हैं तो सी इसका विकल्प करेक्ट होगा, ऑप्शन सी। फिलीपींस में नारियल एवं गन्ने की कृषि विकास का श्रेय किसको जाता है? तो फ्रेंड्स इसका उत्तर बनेगा स्पेन और अमेरिकी वासियों को, ऑप्शन डी। यहाँ पर देखेंगे पर्वत और देश, कौन सा पर्वत कहाँ पर स्थित है। किलीमंजारो मिलेगा आपको तंजानिया में। टुबकल ये कहाँ पर मिलेगा आपको? टुबकल मिलेगा आपको मोरक्को में। स्टैनली मिलेगा आपको युगांडा में, स्टैनली युगांडा में। हागर मिलेगा आपको अल्जीरिया में। तो ये आपका करेक्ट मैच है। और कौन सा झील देश सही सुमेलित नहीं है? बैकाल झील जो है यह रूस में है, मिशिगन झील यूएसए में है, ओनेगा झील ये कनाडा में नहीं है बल्कि ये भी आपका रूस में ही है। माराकाइबो झील वेनेजुएला में है, ये भी करेक्ट है। तो उत्तर बनेगा ऑप्शन सी। अल नीनो के बारे में दो बिंदु दिए गए हैं। अल नीनो में पूर्वी प्रशांत क्षेत्र में पेरू के तट पर गर्म धाराओं का प्रकट होना शामिल है, करेक्ट है। यह गर्म धारा पेरू के तट पर पानी के तापमान को 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ा देती है, जिसमें समुद्र में प्लैंकटन की मात्रा बढ़ जाती है। ये भी आपका सही है। एक और दो दोनों आपके करेक्ट हैं। उत्तर है ऑप्शन सी। दक्षिणी गोलार्ध में हवा का बाईं ओर विक्षेपित होने का क्या कारण है? तो ये आपकी पृथ्वी हो गई, इक्वेटर हो गया, ये आपका उत्तरी गोलार्ध है, ये दक्षिणी गोलार्ध है। हवा का बाईं ओर विक्षेपित होना, बायां इधर हो जाएगा तो इधर विक्षेपित होने का जो कारण है वो होता है कोरियालियस बल, कोरोलियस बल, ठीक है। यूक्रेन का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक केंद्र कौन सा है? यूक्रेन का जो सबसे बड़ा कोयला उत्पादक केंद्र है वो खार्किव है, ऑप्शन बी। माउंट न्यूमैन किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? एग्जाम में भी आ सकता है कि माउंट न्यूमैन किस देश में स्थित है, तो क्या बताएंगे आप? जो माउंट न्यूमैन है फ्रेंड्स ये मिलेगा आपको ऑस्ट्रेलिया में, और यह एक सतही खदान है जिसमें लौह अयस्क पाया जाता है। तो लौह अयस्क यानी कि ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, फरवरी 2023 तक यूपी में अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत आधुनिकीकरण के लिए कितने रेलवे स्टेशनों की पहचान की गई है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी। अब देखो यहाँ पर आपको बता दें कि ये क्वेश्चन आएगा नहीं, लेकिन इसका उत्तर मैं आपको बता देता हूँ। कुछ प्रश्न यहाँ पर जो कि बस आप ये याद रखिएगा कि टॉपिक ले लीजिएगा और उस पर आधारित जो लेटेस्ट अपडेट है उसको पढ़ लीजिएगा। हालांकि मैं आपको यहाँ पर अपडेट करने का प्रयास कर रहा हूँ। जैसे कि दिसंबर 2022 में सुदर्शन प्रहार सैन्य अभ्यास कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो सुदर्शन प्रहार अभ्यास ये सेना के द्वारा किया जाता है और 2022 में यह जो आयोजन हुआ था वो राजस्थान में हुआ था। ऑप्शन बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि दिसंबर 2022 में जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक के अनुसार टीयर वन में कौन अति उच्च सामाजिक प्रगति में शीर्ष तीन स्थानों पर है? तो इसका जो तिहत्तर का उत्तर था वो ऑप्शन ए था, पांडिचेरी, लक्षद्वीप और गोवा। निसार उपग्रह, निसार उपग्रह जो है फ्रेंड्स ये इसरो और नासा का उपक्रम है। केंद्रीय बजट के बारे में क्वेश्चन था तो ये तो आएगा नहीं, तो कोई फ़ायदा नहीं कि इसको हम पढ़ें। और अब देखो डेटा मैं आपको बताऊंगा, आपको याद भी रहेगा फ़ायदा क्या है, ये आने वाला तो है नहीं, ठीक है। साहित्य अकादमी पुरस्कार भी आप जो लेटेस्ट वाला है उसको रट लेना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किताबों के नाम पूछे जाते हैं। All the lives we never lived के बारे में पूछा गया था जो कि अनुराधा राय की किताब थी। इसके बाद है कि इस खनिज संपदा के संदर्भ में जो खनिज संपदा होती है उसके बारे में दो बिंदु हैं। जम्मू कश्मीर के रियासी ज़िले में लिथियम के अनुमानित संपदा भंडार मिले हैं, करेक्ट है। और दूसरा है कि भारत अनेक खनिजों यथा लिथियम, निकल तथा कोबाल्ट के आयात पर निर्भर, ये भी सही है। एक भी सही है, दो भी सही है, तो दोनों ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट है। पूछ रहे हैं कि फरवरी 2023 में भारत के सबसे बड़े हेलीकॉप्टर निर्माण संयंत्र का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया था? तो देखो यहाँ पर जो उत्तर है वो तुमकुर में है, ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। गोल्डन ग्लोब पुरस्कार विजेता जो गीत है नाटू नाटू, तो ये A R sorry M M Keeravani इसका उत्तर होगा, option B M M Keeravani. भारतीय जैविक डेटा केंद्र ये हरियाणा में स्थापित किया गया है, ऑप्शन ए करेक्ट है, ठीक है। भारतीय जैविक डेटा केंद्र कहाँ पर है? हरियाणा में है। भारत के जी ट्वेंटी प्रतीक चिन्ह के संदर्भ में, तो जी ट्वेंटी का सम्मेलन जो हुआ था 2023 में, उस पर आधारित ये प्रश्न है कि प्रतीक चिन्ह में सात पंखुड़ियों वाला कमल था, सही है। प्रतीक चिन्ह की सात पंखुड़ियाँ, जो सात पंखुड़ियाँ हैं वो सात महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करती है, ये भी सही है। तो एक और दो दोनों आपके यहाँ पर करेक्ट दिए गए थे, ऑप्शन सी करेक्ट है। स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी को जनवरी 2023 में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था, तो इसका उत्तर क्या था? तो option B I N S Vagir. इसके बाद है आपका दिसंबर 2022 में न्यूजीलैंड ने अगली पीढ़ी के लिए धूम्रपान पर प्रतिबंध लगाने वाला देश का पहला कानून पारित किया। न्यूजीलैंड का लक्ष्य है कि वो 2025 तक जो है धूम्रपान पर प्रतिबंधित कर देगा लोगों को, ऑप्शन बी करेक्ट है। जनवरी 2023 में किस एयरलाइन का विमान नेपाल में दुर्घटनाग्रस्त हुआ था? तो ऐसे प्रश्न भी आते हैं।
इसका उत्तर ऑप्शन डी था, यति एयरलाइन। स्पेयर नामक जो किताब है किसने लिखी थी? तो प्रिंस हैरी ने, ऑप्शन ए करेक्ट है। पोप बेनेडिक्ट सोलहवें, जिनका हाल ही में निधन हुआ था, वो जर्मनी के मूल निवासी थे। 600 वर्षों में इस्तीफा देने वाले पहले पोप थे। एक और दो दोनों आपके यहाँ पर करेक्ट हैं। एससीओ फिल्म महोत्सव 2023 के बारे में क्वेश्चन था, ये देखो पूछा नहीं जाएगा लेकिन फिलहाल देख लेते हैं थोड़ा सा आपकी सुविधा के लिए। इसका जो उत्तर था एक और दो दोनों सही था। और वही है कि जनवरी 2023 में न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री कौन चुने गए, तो कोई ख़ास मतलब नहीं है इसका। हालांकि जो इसका उत्तर था वो बी था। अच्छा, वर्तमान में न्यूजीलैंड के जो बयालीसवें पीएम हैं वो कौन है? वर्तमान में जो पीएम है उनका नाम याद याद रख लो, सी मार्क लुक्सन नाम है। क्या नाम है? सी मार्क लुकसन वर्तमान में है। और यहाँ पर जो उत्तर था वो ऑप्शन बी था। फिर अगला क्वेश्चन है कि यूपी के निम्नलिखित शहरों में कौन सा शहर भारत की अध्यक्षता के दौरान जी ट्वेंटी के दो सौ सत्रों में से ग्यारह बैठकों के लिए स्थल के रूप में शामिल नहीं था? तो कानपुर था, ऑप्शन सी। फरवरी 2023 में 12 चीतों को दक्षिण अफ्रीका से भारत लाया गया था और चीतों की आबादी को सुधारना भारत की प्राथमिकता है। एक और दो दोनों सही हैं, आर ए की व्याख्या करता है, विकल्प ए आपका सही है। डिक्किन विश्वविद्यालय के बारे में यहाँ पर था कि यह एक स्वतंत्र परिसर के माध्यम से भारत में प्रवेश करने वाला पहला विदेशी विद्यालय है, करेक्ट है। इसे महाराष्ट्र में स्थापित किया जा रहा है तो ये गलत है। इसे गुजरात के का जो गिफ्ट सिटी है उसमें इसे स्थापित किया जा रहा है, तो केवल पहला विकल्प आपका यहाँ पर सही है। अब ध्यान देना यहाँ पर कि ब्रिटेन की जो साउथहैम्पटन यूनिवर्सिटी है, साउथहैम्पटन यूनिवर्सिटी ब्रिटेन, इसका एक परिसर जो है गुरुग्राम में भी खुलने जा रहा है, तो इसको भी आप याद रखना, ठीक है। क्या नाम है? साउथहैम्पटन यूनिवर्सिटी कहाँ की है? ब्रिटेन की है। तो ये कहाँ पर अपना परिसर खोलेगी? गुरुग्राम में। भारतीय मूल के किस व्यवसायी को साउथ वार्क के लंदन बरो का मेयर दूसरी बार चुना गया? तो ये थे सुनील चोपड़ा। 25 दिसंबर 2022 को किस देश द्वारा 1 जनवरी 2025 के बाद जन्म हुए पुरुषों के लिए एक वर्ष की सैनिक सेवा अनिवार्य कर दी गई थी? ताइवान। और 2 फरवरी 2023 को किस देश ने केंद्रीय बैंक के अपने करेंसी नोट से ब्रिटिश राजशाही को हटाने की घोषणा की थी? ऑस्ट्रेलिया ने। किस सिद्ध दोष के आधार पर फरवरी तो ऐसे प्रश्न यहाँ पर पूछे जा रहे हैं, तो इसको देखते रहना आप लोग, ठीक है। ये जीएस का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है साइंस के अंतर्गत कि कौन सा तत्व नोबल गैस नहीं है, तो इसमें एक्टिनियम जो है वो नोबल गैस नहीं है। ये प्रश्न बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। विज्ञान में जो भी प्रश्न आते हैं वो बायोलॉजी पर आधारित ज़्यादा होते हैं। कौन सा हार्मोन अग्नाशय के लैंगरहैंस के आइलेट की बीटा सेल कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है? तो ये होता है आपका इंसुलिन। और कौन सा टीका डिप्थीरिया से बचाता है? तो ये होता है आपका टॉक्सॉइड, ऑप्शन ए करेक्ट है। कौन सा एम आर एन ए वैक्सीन है जिसका उपयोग कोविड नाइन्टीन संक्रमण के विरुद्ध किया जाता है? तो इसका जो उत्तर था वो सिनोवैक था, ऑप्शन ए करेक्ट है।
कौन सा कारक जैव विविधता के ह्रास के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो प्राकृतिक वास का विनाश अगर हो जाए तो जैव विविधता जो है वो समाप्त होने लग जाती है, तो ऑप्शन सी करेक्ट है। जाइलम परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है आपका जल, पानी बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट है। और गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत वे स्रोत हैं जो कि गैर पारंपरिक है ना, तो वो नवीकरणीय होने चाहिए, ऑप्शन बी, जैसे कि सोलर एनर्जी। अभी परंपरा में तो थी नहीं, लेकिन अब इसे परंपरा में लाया जा रहा है। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होता है? बीओडी, तो ये होता है आपका जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में प्रदूषण की जांच के लिए, तो इसका उत्तर ऑप्शन ए है। जलीय पौधा जिसे प्रायः जल प्लावित धान के खेत में जैव उर्वरक के रूप में एजोला को लगाया जाता है, ऑप्शन बी करेक्ट है। हंसी पैदा करने वाली जो गैस है वो नाइट्रस ऑक्साइड होती है, इसको सुंघा देने के बाद इंसान जो है वो हंसता ही रह जाता है। समुद्री शैवाल ये विटामिन क्लोरीन, विटामिन आयोडीन के, हाँ ये ऑप्शन सही है। समुद्री शैवाल जो होते हैं ये आयोडीन के महत्वपूर्ण स्रोत होते हैं। एक कीटभक्षी पौधा है, नाम इसका नेफेंथिस, नेफेंथिस। मानव हृदय में कुल मिला के चार चैम्बर होते हैं, चार चैम्बर, ऑप्शन ए। 2022 में विश्व में ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में भारत किस स्थान पर था? तो देखो यहाँ पर जो विकल्प दिया गया था उसके बारे में विवाद हो गया था बाद में, तो फिलहाल जो इसका उत्तर था वो ऑप्शन बी माना गया था, दसवां, ठीक है। तो 109 का जो ऑप्शन बी है वो करेक्ट माना गया था। एक भौगोलिक इकाई जो पानी को इकट्ठा करती है, भंडारण करती है और पानी छोड़ती है, उसे क्या कहते हैं? तो कहेंगे उसे जल विभाजक, ठीक है, जल विभाजक, इसको अंग्रेजी में कहते हैं वाटर शेड। इसके बाद है कि जल रोकथाम एवं प्रदूषण अधिनियम जो आया था ये उन्नीस सौ चौहत्तर में आया था, ऑप्शन ए करेक्ट है। लोटिक पारिस्थितिकी तंत्र ये बहते हुए पानी से संबंधित है, जो लोटिक पारिस्थितिकी तंत्र है तो ये संबंधित है किससे? नदी से संबंधित है, ऑप्शन सी आपका करेक्ट होगा। भारत का पहला national centre for marine biodiversity यानी कि एन सी एम बी, ये आपको मिलेगा गुजरात के जामनगर में, ऑप्शन बी करेक्ट है। प्राकृतिक रेशम का जो घटक है वो नाइट्रोजन माना जाता है, ऑप्शन बी करेक्ट है। रेगिस्तान में जो जानवर निवास करते हैं उन्हें कहते हैं, क्या कहते हैं? मरुद्भिद जानवर। अब यहाँ पर देखो रोग और उसका कारण जो है ये पूछा जा रहा है, जैसे कि पेप्टिक अल्सर जो होता है इसकी वजह बैक्टीरिया होता है, यानी कि यहाँ पर देखो विषाणु लिखा गया है जबकि ये जीवाणु होना चाहिए था, तो आपका सही हो जाता। तो ए का जो है वो चार सही है। डेंगू जो है वह विषाणु की वजह से होता है, आपको पता ही है। और जो फील पाँव है वो प्रोटो कृमि की वजह से होता है। फील पाँव ये किसकी वजह से होता है? वार्म की वजह से होता है, ठीक है, कृमि की वजह से। और मलेरिया जो है वो प्रोटोजोआ की वजह से होता है। तो इस प्रकार इसको आप मैच करा लेंगे।
पोषक स्तर कैसे बनते हैं? तो खाद्य श्रृंखला में जीवों के संबद्ध होने से बनता है पोषक स्तर। राष्ट्रीय उद्यानों में आनुवंशिक विविधता का रखरखाव किया जाता है इन सीटू संरक्षण के द्वारा। और भारत के किस भाग में हांगुल नाम का हिरण पाया जाता है? जम्मू कश्मीर में। ऑप्शन डी करेक्ट है। फिलहाल अभी इसे संरक्षित करने की आवश्यकता भी है। कौन सा बायोडिग्रेडेबल यानी कि अपने आप सड़कर खत्म होने वाला प्रदूषक नहीं है? तो यहाँ पर बात करेंगे घरेलू अपशिष्ट खत्म हो जाता है, मूत्र भी, मल पदार्थ भी, कीटनाशक खत्म नहीं होता है, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। केंद्रीय बजट के बारे में क्वेश्चन है, थोड़ा सा अपडेट आप लोग पढ़ लेना, यहाँ पर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। उपयुक्त जनसंख्या सिद्धांत, सामाजिक अपसमायोजन सिद्धांत, जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत और जनसंख्या खाद्यान्न आपूर्ति सिद्धांत, तो उसके बारे में यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है। जैसे कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा इंग्लिश देखेंगे तो आपको याद आएगा। ऑप्टिमम पॉपुलेशन थियरी यानी कि उपयुक्त जनसंख्या का सिद्धांत, यह एडविन कैनन के द्वारा लिखा गया था, ठीक है। इसको क्या कहेंगे आप? Edwin Cannan. सामाजिक अपसमायोजन सिद्धांत, सोशल मैल एडजस्टमेंट थियरी, इसको लिखा गया था किसके द्वारा? हेनरी जॉर्ज के द्वारा। जनसंख्या अप जो है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थियरी यानी कि जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत, ये थॉम्पसन से संबंधित है। जनसंख्या खाद्यान्न आपूर्ति सिद्धांत ये माल्थस ने दिया था, माल्थस, ठीक है। तो ये आपको मैच कराना था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, संसाधनों के उपयोग तथा भविष्य के लिए उनके संरक्षण की आवश्यकता को संतुलित करने को हम कहते हैं, क्या कहते हैं? सतत विकास। सतत विकास यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट। कौन सा सस्टेनेबल डेवलपमेंट का लक्ष्य नहीं है जिसे 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है? तो लैंगिक समानता है, शून्य भूख है, अच्छा स्वास्थ्य और भलाई है, अंतरिक्ष अनुसंधान जो है वो इसमें शामिल नहीं है, तो उत्तर बनेगा ऑप्शन डी। देश के पर्यावरण को बनाए रखने के लिए जनसंख्या नियंत्रण आवश्यक है, सही है। जनसंख्या में तीव्र वृद्धि के कारण पर्यावरण संतुलन बना रहता है, ये गलत है, यानी कि केवल एक आपका यहाँ पर सही है, ए सत्य है, आर गलत है। अगला क्वेश्चन है 2022-23 के संदर्भ में कि गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय, देखो ये जो गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस होता है ये मनाया जाता है कब? 17 अक्टूबर को इसे मनाते हैं, ये याद रखना आप, ठीक है। और इस बार इसकी थीम है, फिलहाल 2024 में इसकी थीम अभी तक डिक्लेयर नहीं हुई है, तो ये याद रखना आप। फिर आगे बढ़ते हैं और आपका जो अगला क्वेश्चन है, भारत में जनगणना का कार्य सबसे पहले कब शुरू हुआ था? तो देखो फ्रेंड्स, आपका जो भारत में जनगणना का कार्य था वो 1881 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है, 1881 में। ये देखिए आपका एसडीजी के बारे में बताया जा रहा है, तो इसको ध्यान से देख लो। एसडीजी 10 क्या होता है? रिड्यूज, रिड्यूज इनइक्वलिटी।
एस डी जी थर्टीन ये क्लाइमेट एक्शन से संबंधित है। S D G fourteen life below water, S D G fifteen life on land. तो इस प्रकार से इसको आप मैच कराएंगे। The challenge of world poverty ये गुन्नार मिर्डल की किताब है, ऑप्शन बी करेक्ट है। जननी सुरक्षा योजना का प्रमुख उद्देश्य होता है मातृ मृत्यु दर और नवजात मृत्यु दर में कमी लाना, ऑप्शन डी करेक्ट है। रियो शिखर सम्मेलन हुआ था कब? उन्नीस सौ बानवे। इसमें जो एजेंडा इक्कीस है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट से संबंधित है, ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। इसके बाद है कि संधारणीय विकास के संदर्भ में दो कथन दिए गए हैं, तो उसके बारे में आपको बताना है। तो देखो यहाँ पर वैश्विक सूचक संरचना तथा राष्ट्रीय सांख्यिकी व्यवस्थाओं द्वारा प्रस्तुत एवं क्षेत्रीय आधार पर संकलित सूचना के आधार पर संयुक्त राष्ट्र महासचिव एक वार्षिक संधारणीय विकास लक्ष्य रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं। दूसरा कथन है कि वैश्विक संधारणीय विकास रिपोर्ट, तो देखो यहाँ पर जो पहला है वो सही है, दूसरा वाला आपका गलत है, तो उत्तर बनेगा केवल एक, यानी कि विकल्प ए। मानव विकास रिपोर्ट, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था। लेटेस्ट वाला जो डेटा है ये बिल्कुल आप याद रखना, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे कि ये जो डेटा है दो हज़ार इक्कीस बाईस के बारे में है, एग्जाम में तो आएगा नहीं, लेकिन हाल ही में जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जारी हुआ है दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए, उसमें ध्यान देना कि जो भारत की रैंक है, रैंक ऑफ इंडिया, यह एक सौ चौंतीस है, टॉप पर स्विट्जरलैंड है। और इसे जारी कौन करता है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा इसे जारी किया जाता है। पहली बार इसे उन्नीस सौ नब्बे में जारी किया गया था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्राकृतिक संसाधनों का वर्तमान पीढ़ी द्वारा इस प्रकार से उपयोग किया जाए कि प्राकृतिक संसाधनों का न्यूनतम क्षरण हो, यही तो है आपका ना सतत विकास, ऑप्शन सी करेक्ट है। फिर है कि पीएम गतिशक्ति योजना के बारे में दो कथन दिए गए हैं। पीएम गतिशक्ति राष्ट्रीय योजना का शुभारंभ दो हज़ार बाईस में किया गया था, ये गलत है, ये दो हज़ार इक्कीस में किया गया था, तो पहला कथन गलत। राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन एनआईपी में सात इंजनों, सड़क, रेल, एयरपोर्ट, बंदरगाह, जनसंचार साधन, जलमार्ग और लॉजिस्टिक अवसंरचनाएं शामिल हैं, तो केवल दो आपका यहाँ पर सही है, ठीक है। आगे देखते हैं, कौन सी आर्थिक क्रिया नहीं है, तो किसानी भी, नौकरी भी, परिवहन भी, सब आर्थिक क्रियाएं हैं। स्वैच्छिक समाज सेवा जो है यह आर्थिक क्रिया नहीं मानी जाती है, ऑप्शन सी करेक्ट है। संघीय बजट के बारे में क्वेश्चन है तो बिल्कुल इसको आप लोग रटते रहिएगा, इंपॉर्टेंट है। भारत में जनसंख्या अस्थायित्व का लक्ष्य दो हज़ार सत्तर तक कर दिया गया है। इसके बाद है कि केंद्रीय बजट के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो फिलहाल लेटेस्ट वाला जो है उसको आप पढ़ लीजिएगा, आर्थिक सर्वेक्षण से भी पढ़ लीजिएगा, यहाँ से भी प्रश्न बनेंगे आपके। और अगला क्वेश्चन है कि कौन सा निर्धनता का के प्रकार हैं, तो दो ही होते हैं, एक तो होता है पूर्ण निर्धनता, दूसरा होता है सापेक्ष निर्धनता। ऑप्शन एक और दो दोनों करेक्ट हैं, तो इसमें जो उत्तर दिया गया है एक और दो, विकल्प ए करेक्ट है।
दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल्या योजना 2014 में शुरू किया गया था। Rural housing interest subsidy scheme 2017 में। श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन ये 2016 में होना चाहिए था। और सांसद आदर्श ग्राम योजना 2014 में, ये सही है, यानी कि उत्तर जो है वो ऑप्शन सी निकलेगा। इसके बाद है कौन सी योजना में, कौन सी योजना उत्तर प्रदेश से संबंधित है? तो देखो यहाँ पर जो मातृशक्ति उद्यमिता योजना थी हरियाणा से, हरियाणा से संबंधित है। कौशल्या मातृत्व योजना छत्तीसगढ़, स्त्री निधि योजना राजस्थान, हाँ अनूठी उपहार योजना यह संबंधित है आपके यूपी से, तो विकल्प ए आपका सही है, अनूठी उपहार योजना। तो केवल एक आपका सही है, तो उत्तर देंगे आप विकल्प ए को। कौन सा कार्यक्रम केंद्रीय सरकार का कार्यक्रम नहीं है, यह उत्तर प्रदेश सरकार की योजना है, तो गंगा एक्सप्रेसवे, ठीक है। बाकी सब जो कार्यक्रम है वो केंद्र सरकार की ओर से संचालित किए जाते हैं। From dependence to self reliance ये किताब बिमल जालान की है। विश्व वेटलैंड दिवस ये मनाया गया हाल ही में 2 फरवरी को, प्रतिवर्ष होता है 2 फरवरी को, ध्यान देना इस पर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप ये बता दो कमेंट करके, देखते हैं कि कितने लोग यहाँ तक पहुँचे हैं। बस ये टेस्टिंग है आप लोगों के लिए कि भारत में वर्तमान में कुल रामसर साइट्स की संख्या कितनी हो गई है, आपको ये बताना है। तो यहीं से पता चलेगा कि कितने लोग पूरी वीडियो को देखे हैं, ठीक है। तो कमेंट जरूर करना अगर आप देख रहे हैं, आसान सा क्वेश्चन है, अगर उत्तर नहीं आ रहा है आपको तो एक बार गूगल कर लेना, लेकिन उत्तर लिखना जरूर। फिर आगे बढ़ते हैं, विश्व सामाजिक संरक्षण पर जो रिपोर्ट आती है उसे जारी करता है आई एल ओ, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग संगठन, ठीक है, आई एल ओ। इसका जो मुख्यालय है वो स्विट्जरलैंड में मिलेगा आपको। मध्याह्न पोषण योजना को पीएम पोषण योजना नाम दे दिया गया था उन्नीस सौ इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस में, ऑप्शन डी करेक्ट है। और इस क्वेश्चन का कोई मतलब नहीं निकल रहा है। तो ये हो गया आपका 2023 का यूपी पीसीएस जीएस प्रथम प्रश्न पत्र का संपूर्ण हल। अब इसके बाद हम क्रमशः पीछे चलेंगे और लास्ट 10 ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं उनको देखेंगे, और जहां पर ज़रूरत पड़ेगी वहां पर डेटा को बिल्कुल अपडेट करके आपको दिया जाएगा, ठीक है। और जहां पर ज़रूरत पड़ेगी वहां पर आपको ये बता दिया जाएगा कि आप जो है कौन-कौन से टॉपिक हैं जिन पर ज़्यादा फोकस करेंगे, किस पर कम फोकस करना है। बने रहिए हमारे साथ, हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर ये प्रयास आपको अच्छा लगा है तो फ्रेंड्स प्लीज़ आप लोगों से अनुरोध है लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर ये जो पीडीएफ जिसे मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, ये पीडीएफ आपको चाहिए तो इसका डायरेक्ट डाउनलोड लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद आपका।